नमस्कार किसान भाई और ट्रेक्टर जंक्षन के एक और वीडियो में आपका स्वागत है मेरा नाम है शुबंग त्यागी और मेरे साथ में है जॉन डियर का 50-36D इस वीडियो में मैं आपको पाच खास बात बताने वाला हूँ जिनके चलते ये ट्रेक्टर अपने सेग्मेंट में सबसे अलग है और एक तरह से आप समझ सकते हो कि क्यूं आपको इस ट्रेक्टर को खरीदना चाहिए तो अगर आप 36 होर्स पावर कैडिगरी में एक ट्रेक्टर देख रहे हो और जॉन डियर पचास चतिस आपके दिमाग में भी है तो ये वीडियो आपके लिए चलो आपको बताते हैं क्यूं पचास चतिस डी आपको खरीदना चाहिए इस ट्रेक्टर में क्या कुछ खास है फर्स्ट पॉइंट जॉन डियर ट्रेक्टर उन ट्रेक्टर ब्रेंड्स में है जिनको भारते बजार में काफी जादा पसंद किया जाता है और top 5 tractor brands के अगर आप बात करोगे तो वहाँ पर आपको John Deere का नाम भी देखने को मिलेगा और ये वजा है पहली जिसके चलते मुझे लगता है कि आपको John Deere 50 36D को consider करना चाहिए बात करते हैं point number 2 की जो की है इसका engine John Deere 50 36D आपको 36 horsepower की power के साथ में मिलता है और इस tractor के साथ में 8 forward और 4 reverse gears आपको देखने को मिलता है cooler shift के साथ में यहाँ पर आपको इसका gearbox मिलेगा cooler shift होने की वज़े से इसका transmission है वो काफी लंबे समय तक अच्छे से काम करता है जहाँ पर आपकी अच्छी खासी बचत होती है और ये engine भी काफी जादा fuel efficient है यानि की आपका जो तेल का खर्चा है वो भी इसके साथ में काफी कम होने वाला है और ये दूसरी बड़ी वज़ा है 50-36 को खरीदने के लिए तीसरी बड़ी वज़ा इस tractor को खरीदने की वो है इसकी lifting capacity 50-36D आपको मिलता है 1600 kg की lifting capacity के साथ में जानि की अच्छा खासा लोड ये ट्रेक्टर उठा सकता है और इस category में अगर आप देखोगे तो ये अच्छी पे लोड कापैसिटी के साथ में आता है साथ ही यहाँ पर जो PTO power है वो आपको 30.6 horsepower की मिलती है तो जबरदस PTO power और जबरदस lifting capacity के साथ में आपको इस tractor मिलता है और इसके turning radius को अगर आप देखोगे तो ये भी काफी कम है अगर आप brake के साथ में इस tractor को गुमाते हो तो 2.9 meter के turning radius के साथ में इस tractor आता है जैसे कि आयल इमर्ज ब्रेकिंग शिस्टम आपको इस tractor के साथ में मिलता है पावर स्टेरिंग आपको इस tractor के साथ में मिलता है साथ ही टायर के अंदर आपको options मिल जाते हैं यहां पर आपको 12 V का सौकिट मिलता है सेमि डिस्टल मीटर है, स्पीड आपको अनलोग मिलेगी, लेकिन डिस्टल पार्ट में आपको पता चल जाएगा कितने घंटे आपने ट्रेक्टर चलाया है, तो ये कुछ ऐसी खास चीज़े हैं, जो इस ट्रेक्टर को अपने सेग्मेंट में काफी खास बनाती है, पांच अगर इसमें कुछ प्रोब्लम आई, परिशानी हुई तो क्या होगा, तो पांच हजार गंटे तक आप इस ट्रेक्टर को बे फिक्र हुके चला सकते हूँ, आपके पास अच्छा खासा वारंटी टाइम है, अगर कोई प्रोब्लम आती है, कोई परिशानी होती है, तो आरा आपको कैसा लगा, इस ट्रेक्टर के बारे में जदी कोई और जानकारी आपको चाहिए, तो आप कॉमेंट करो, फिर वो डिटेल भी हम आपके साथ जरूर से साजा करेंगे, और ऐसे ही वीडियो अगर आप देखना चाहते हो, तो सब्सक्राइब करो, ट्रेक्टर जंक्श क्या हैं!